Hello everyone welcome welcome back to the channel so आज हमने ट्रेड लिया, एक निफ्टी फिफ्टी में ट्रेड लिया ऑप्शंस ट्रेडिंग की हमने, जिसमें हमारा दिन रहा प्रॉफिटेबल ओवरऑल प्रॉफिटेबल रहा बट हमने कितना ट्रेड लिया, कितनी कमीशन कटी ओके तो वो सब आपको पता चलेगा किस हिसाब से हम करते हैं ट्रेडिंग शेयर मार्केट में ऑप्शंस ट्रेडिंग हम कैसे करते हैं तो वो आपको सब पता चलेगा अभी। बट अभी यहाँ पे क्या है कि हमारे चैनल में काफ़ी लोग हैं जो सिर्फ़ क्रिप्टो में ट्रेड करते हैं तो उनको मैं बोलूँगा कि आप ऑप्शंस में भी ट्रेड करना सीखिए, क्योंकि खाली क्रिप्टो पे डिपेंड रह के नहीं चलेगा, हमें शेयर मार्केट में भी ट्रेड करना पड़ेगा। और अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हैं तो ऑप्शंस में अगर आपको ट्रेडिंग करनी है तो उसके लिए आपको Zerodha में अकाउंट खुलवाना पड़ेगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे जाओ और अकाउंट खुलवाओ। और जैसे ही अकाउंट खुलेगा आपका, उसके बाद ऑप्शंस ट्रेडिंग आपकी चालू हो जाएगी। दो सौ रुपये लगते हैं डीमैट अकाउंट खुलवाने में। Zerodha में आपको हो जाएगा दो सौ रुपये में आप अपनी ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हो, ऑप्शंस ट्रेडिंग या इक्विटी ट्रेडिंग। अब आपको समझ नहीं आ रहा है कि यार ऑप्शंस ट्रेडिंग क्या होता है, इक्विटी ट्रेडिंग क्या होता है, तो देखिए इसी चैनल पे आने वाले दिनों में और भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगा जिसमें मैं ये सब एक्सप्लेन कर दूंगा कि क्या होता है ऑप्शंस ट्रेडिंग, कैसे बाय होता है, कैसे सेल होता है, कॉल पुट, ठीक है, वो सब आपको मैं समझा दूंगा। बट अगर आपको बहुत ही ज़्यादा अर्जेंसी है कि नहीं मुझे तो अभी समझना है, एक दो दिन में ही समझना है, तो आप बाकी यूट्यूबर्स की वीडियो जाके देखें, आप यूट्यूब पे सर्च करें व्हाट इज ऑप्शंस ट्रेडिंग और व्हाट ठीक है, इस तरह से how to trade in share market, ये सब आप करें, ऑप्शंस में रिसर्च करें और Zerodha का अकाउंट पहले खुलवा लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप Zerodha में ट्रेड किए करिए, क्योंकि वहां पे कमीशन बहुत कम है। एक ट्रेड पे आपको बीस रुपए कमीशन लगता है, यानी एक बाय किया तो आपको कमीशन सिर्फ बीस रुपए है, चाहे आप कितनी ही क्वांटिटी खरीद रहे हो, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा फीचर है Zerodha का, इसलिए आप Zerodha पे अकाउंट खुलवाइए। अब चलिए आज देखते हैं कि आज कैसे हमारा ट्रेड रहा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये मैंने खोला है Zerodha का अकाउंट, और यहाँ पे आप जैसे कि देख पा रहे हैं कि ये मेरी पोजीशन ओपन है। मैंने ऑप्शंस में इस वक्त ट्रेड किया है निफ्टी फिफ्टी में, और इस वक्त मेरा जो करंट प्रॉफिट चल रहा है वो चल रहा है एक हज़ार कुछ सत्तर रुपये। अभी अगर मैं ऑर्डर्स में आपको जाके दिखाऊं तो यहाँ पे देखिए इस वक्त मैंने आज के दिन में यानी छः तारीख में अपना पहला ट्रेड लिया, बाय सेल किया, हो गया एक कंप्लीट, ये रिजेक्ट हुआ मेरा। अब उसके बाद सेकंड ट्रेड हुआ और अभी मेरा तीसरा ट्रेड जो है वो रनिंग में है, जिसमें मुझे इस वक्त इन टोटल मुझे जो प्रॉफिट हो रहा है वो हो रहा है एक हज़ार सत्तर रुपये का। तो ऑर्डर्स में आके आपको पता चल जाता है, राइट। तो निफ्टी फिफ्टी और सेंसेक्स आपको यहाँ पे दिख रहा है। और अभी अगर मैं पोजीशन में जाऊँ तो यहाँ पे देखिए मेरा प्रॉफिट अभी फ्लिकर हो रहा है, मतलब चेंज हो रहा है, जैसे एक हज़ार सत्तर था तो ये देखिए निफ्टी बारह जनवरी अठारह हज़ार पचास की मैंने स्ट्राइक प्राइस ली थी, पुट बाय किया था मैंने, पचास क्वांटिटी ली थी और इतने एल टी पी पे लिया था, ठीक है। और इस वक्त मुझे करंट ये प्रॉफिट चल रहा है। अभी अगर हम इसको मुझे एग्जिट करना है, अगर मुझे प्रॉफिट बुक करना है तो यहाँ देखिए ग्यारह सौ से ऊपर हो गया है प्रॉफिट। तो अभी मुझे इसको अगर बुक करना है प्रॉफिट को तो मैं करूँगा, बट अभी यहाँ पे देखिए मैंने अपना एक ट्रेड लिया हुआ है, एक डिसिप्लिन के साथ लिया हुआ है ट्रेड। तो यहाँ पे अभी जैसे ही मेरा जो टेक प्रॉफिट टारगेट मीट होगा, मैं लगभग उसी प्राइस के आसपास इस प्रॉफिट को बुक कर दूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने कुछ अपना प्राइस एक्शन प्लस कुछ इंडिकेटर्स का यूज़ करके यहाँ पे मैंने कोशिश की थी कि मैं इसको बुक करूँ, तो जिसकी वजह से अभी ये मेरा तीसरा ट्रेड है और जिसमें मुझे ग्यारह सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। तो ज़्यादा बड़े ट्रेड का मैं नहीं लेता हूँ, छोटे ट्रेड्स मैं लेता हूँ जिसमें मैं one is to one point five का रिस्क रिवॉर्ड रेशो रखता हूँ कि जिसमें अगर मुझे लॉस हो तो मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाए वन के रेशो पे और वन पॉइंट फाइव का रिवॉर्ड मिलता है अगर स्टॉप लॉस हिट ना हो। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही मैं एग्जिट पे क्लिक किया तो इस तरह से मैं अपने प्रॉफिट को बुक कर सकता हूँ। ये उन लोगों के लिए जिन लोगों को Zerodha के बारे में नहीं पता है या फिर शेयर मार्केट में वो ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं है। बट हाँ, मैं पहले ही बता दूँ, ऑप्शंस ट्रेडिंग काफ़ी रिस्की होती है। अगर इसको ढंग से डिसिप्लिन के साथ ट्रेड ना किया जाए तो आपका पूरा का पूरा जो कैपिटल है वो भी वाइप आउट हो सकता है। तो बहुत ज़रूरी है कि हम डिसिप्लिन के साथ स्टॉप लॉस ज़रूर लगा के ट्रेड करें। तो यहाँ मैंने इसको कर दिया है एग्जिट, क्योंकि मैंने सोचा था कि अपना जैसे ही टेक प्रॉफिट टारगेट पे कैंडल आएगी मैं उसको बुक कर दूंगा। और यहाँ मुझे तीन ट्रेड लिए हैं मैंने, जिसमें बारह सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ है मुझे। और एक बाय करने पे बीस रुपये कमीशन लगती है, सेल करने पे बीस रुपये, तो टोटल चालीस रुपये कमीशन लगी। इन तीनों ट्रेडों पे मुझे एक सौ बीस रुपये कमीशन लगी।